हाय दोस्तों, वेलकम टू StudySite. इस वीडियो में हम EnvironmentalEngineering के वाटर डिस्ट्रीब्यूशन चैप्टर में various type of WaterDistributionPipe के बारे में जानेंगे। वाटर डिस्ट्रीब्यूशन में WaterDistributionPipe को दो हिस्सों में डिवाइड किया है, पहला Metallic Pipe एंड दूसरा नॉन Metallic Pipe. सो फर्स्ट आते हैं Metallic Pipe पे। Metallic Pipe को भी तीन हिस्सों में डिवाइड किया है, पहला Cast Iron Pipe, दूसरा Steel Pipe एंड तीसरा Wrought Iron Pipe. Metallic Pipe पे फर्स्ट जो पाइप है वो है Cast Iron Pipe. अब Cast Iron Pipe के बारे में जान लेते हैं। Metallic Pipe में Cast Iron Pipe सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा सस्ता और एफिशिएंस होता है, जो कि कॉस्ट रिड्यूस करने में सहायता करती है वाटर डिस्ट्रीब्यूशन में। Cast Iron Pipe cast iron से ही बनाया जाता है और दिखने में कुछ इस प्रकार का होता है, जो आप पिक्चर में देख सकते हो। Metallic Pipe का दूसरा पॉइंट है Steel Pipe. Steel Pipe स्टील से बनाया जाता है, जो आप पिक्चर में इस तरह से देख सकते हो। इस प्रकार का पाइप बेसिकली वहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पे वाटर प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है and large size of pipe इस्तेमाल किया जाता है इस टाइप के पाइप में। और आखिरी जो पाइप है वो है Wrought Iron Pipe. Wrought Iron Pipe basically इस प्रकार का दिखता है, जो आप पिक्चर में देख सकते हो। इस पाइप का दूसरा नाम है galvanized Iron Pipe. इस प्रकार का pipe basically easily workable friendly और लाइट वेट होता है, मतलब हल्का होता है, जो कि इस्तेमाल करने पे सहायता करती है। और तीसरा पॉइंट, इस Wrought Iron Pipe बेसिकली ज़्यादातर घर पे, जो कि बिल्डिंग के अंदर ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अब हमारे दूसरे टाइप का पाइप है नॉन Metallic Pipe. इस नॉन Metallic Pipe को भी चार हिस्सों में डिवाइड किया है, RCC pipe, precast iron pipe, asbestos pipe and last plastic pipe. तो हमारे फर्स्ट पाइप है RCC pipe. जैसे आरसीसी नाम से ही समझ गए आप, ये बेसिकली कंक्रीट या आरसीसी से मैन्युफैक्चर किया जाता है। मोस्ट ऑफ द केसेस इस पाइप को ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है वाटर डिस्ट्रीब्यूशन में नॉन Metallic Pipe के अंदर। दूसरा precast iron pipe. Non Metallic Pipe में pre stress cast iron pipe basically वहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पे वाटर का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, जो RCC pipe सहन नहीं कर सकता, और जहाँ पे वाटर पाइप का डैमेज होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होता है। ये Pre Stress Cast Iron Pipe बहुत सारे स्टेजेस में मैन्युफैक्चर किया जाता है, जो कि आप पिक्चर में देख सकते हो।
हमारे नॉन Metallic Pipe का तीसरा पाइप है Asbestors Pipe. इस Asbestors Pipe को मेनली मैन्युफैक्चर किया जाता है सिलिका एंड सीमेंट का कॉम्बिनेशन से। इस प्रकार का pipe basically high corrosion resistance करने में सक्षम है। हाई कोरोशन मतलब जहाँ पे पाइप बहुत ज़्यादा डैमेज होने के चांसेस है एनवायरनमेंट के कारण। और हमारा लास्ट पाइप है plastic pipe. Most of the cases इस Plastic Pipe को बेसिकली हर जगह इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये बहुत कॉस्ट एफिशिएंस है और दूसरा हर जगह अवेलेबल होता है और ट्रांसपोर्टेशन करने में भी बहुत ही इजी होता है। इस प्रकार का पाइप बेसिकली तीन टाइप का मटेरियल से ही मैन्युफैक्चर किया जाता है, जो कि यूपीवीसी मतलब अनप्लास्टिसाइड पॉलीविनाइल क्लोराइड, दूसरा पॉलीविनाइल पाइप और तीसरा जीआरपी ग्लास रेनफोर्स्ड पाइप। इस प्रकार का पाइप घर से लेकर WaterDistributionPipe तक हर जगह यही पाइप इस्तेमाल किया जाता है मोस्ट ऑफ द केसेस। आज की वीडियो यहीं पर ही समाप्त होती है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।